आपका क्वांट स्टेडी में एक बार फिर स्वागत है आज हमारा जो 2020 हमारा जो साल है वो आदा खतम हो चुका है आज है 1 अगस्त यानि अगले आदे साल की आज एक नई शुरुआत है और नई शुरुआत के साथ हम आपके लिए एक नई अनॉस्मेंट लेके आए है आज की जो हमारी अनॉस्मेंट है वो है संकल बैच के रिलेटिड जो की स्पेसिफिकली डेजिगनेटेड होकी जेके बैंक पीयो और जेके बैंक बैंकिंग असोसियेट्स के लिए तो आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है कॉंटिटेटिव एप्टिविट्यूट के बारे में जो की हमारी 35 मार्क्स की आती है जेके बैंक पीयो और जेके बैंक लर्ग तोनों के प्री में शुरू करने से पहले बता दूँ कि मेरा नाम है नितिन सिंग्जम वॉल और ये निचे जो एक्जाम्स मैंने क्लियर किये हैं ये उनकी डिटेल्स है हमारा जो यूट्यूब चैनल है जिस पर आप ये संकल पैच की सब वीडियो देख सकते हैं उसका डिरेक्ट लिंक यहां पर मौझूद है इसके साथ हम फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव हैं ये मेरे परसनल इंस्टाग्राम की है और ये हमारे पेज का जो इंस्टाग्राम है उसकी यूजर आइडी है तो जल्दी से हमें हर जगा फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता जाना चाता हूँ जैसा कि आप जानते हैं हम जो क्वांट स्टाडी के जितने भी हम टीचर्स हैं ये एक free education का initiative लेके आए हैं कि हर बच्चे तक education जो है at least वो चीज तो free पहुँचनी चाहिए और हमने एक और initiative शुरू किया कि अगर आपको लगता है कि आप free education देने में हमारी help कर सकते हैं आप कोई subject अच्छे से बच्चों को समझा सकते हैं उनक अपनी gmail id पे वहां जो लिखा होता है to और एक box बना होता है उसमें आपको ये id डालनी है यानि कि helpdeskquantstudy at the read gmail.com अपना name city जो subject आप पढ़ाना चाते हैं और अपना contact number email की body में लिखना है और हमें send कर देना है अब बात करते हैं हमारे syllabus की जो हम quantitative attitude में पढ़ने वाले हैं उस syllabus की सबसे पहले और सबसे important चीज़ आती है हमारी simplification और ये हमारी 5 से 10 marks की आती है 5 marks की minimum तो definitely आएगी ही आएगी अगर आप हमारी किसमत अच्छी हुई तो ये 10 marks की भी आ सकती है मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि हमारी किसमत अच्छी हुई क्योंकि simplification जो है हमारे पूरी quantitative aptitude का सबसे easiest part है और ये सबसे जादा marks का आता है ये सबसे जादा हमारा score बढ़ाता है तो अगर 10 marks के आगी तो मान लेजी है आपकी किसमत बहुत अच्छी है आप 10 marks definitely अपनी जेब में लेकर जा रहे हो next part आता है हमारा quadratic equation quadratic equation हम जो school में करते थे दिखने में हमें मुश्किल लगती थी पर जो मैं आपको इस संकल batch के lecture में पढ़ाऊंगा वो एक trick के थ्रू पढ़ाऊंगा और quadratic equation में भी ज़्यादा से ज़्यादा 30 seconds लगेंगे एक question को solve करने में मैं बत कह रहा हूँ ज़्यादा स ज़्यादा यानि की max time आपको 30 seconds लगेगा करने वाले इसे 10 seconds में भी कर लेते हैं और उससे कम में भी हो जाता है कुछ-कुछ ऐसी ट्रिक्स हैं जो आपका सिधा question देखते ही आपको answer बता देगी उसको solve करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ये सब हम chapter जब आएगा उसी में ही discuss करेंगे next हम हमारी miscellaneous maths यानि की जिसमें सारे chapter cover होते हैं उसकी शुरात करेंगे percentage and fraction chapter से ये बहुत ज़्यादा important part है हमारी di यानि की data interpretation को लेके तो सबसे पहले हम ये part शुरू करेंगे next हम पढ़ेंगे average ये as a chapter भी one mark का question आता है उसके बावजूद इसके base पर di भी आती ह है ठीक है उसके बाद हम पढ़ेंगे ratio proportion chapter ratio proportion chapter का कभी कभी one mark का equation as chapter भी आ जाता है पर इसका सबसे ज़्यादा important role कहा है इसका सबसे ज़्यादा important है हमारे आगे के 3 chapters में यानि की ages, partnership और mixture allegation में उसके अलावा ratio proportion di में आता है आपके पास 2-3 di आती है maths में जिसमें से एक ऐसी di ह होगी जो ratio proportion chapter से totally related होगी तो इस aspect में हमारा ratio proportion chapter और हमारा percentage chapter बहुत जादा important है जैसा कि आगे मैंने आपको बताया कि ages, partnership, mixture allegation तीनो ratio proportion chapter से related है बस इनके concepts जो हैं थोड़े थोड़े different है तो वो concept में आपको explain कर दूँगा आपके ये chapter भी चुटकियों में हो जाएंगे उसके ब time and work chapter से directly related है हमारा pipes and system का chapter अगर हमारा time and work पे hold strong बन गया है तो हम pipes and system यानि आप लगा लो कि time and work परते ही आपका pipes and system cover हो गया time and work में क्या होता है A and B can do a piece of work और pipes and system में क्या होता है pipe A and pipe B can fill a tank बस यही चीज़ों का wordings का difference है और इसमें एक leakage का concept आता है वो भी मैं आपको पढ़ा दूँगा तो उसके बाद आपका pipes and system chapter भी totally complete हो जाएगा next आता है हमारा time speed distance chapter इसका एक मार्क का question आता है उसके अलावा trains, boats and stream इनके भी 0 से 1 मार्क के question आते हैं each chapter के यानि कि train का भी एक मार का question आ सकता है boat and stream का भी एक मार का question आ सकता है और हो सकता है कि दोनों के एक एक मार के question दोनों के ही आ जाएं तो ये chapter भी हमारे काफी जादा important है फिर आता है हमारा profit and loss ये भी काफी interesting chapter है permutation combination probability SI,CI ये तीन chapter आपके थोड़े से time consuming है तो pre की preparation के लिए हम इन तीन chapters को थोड़ी कम priority देंगे ठीक है least priority देंगे बाकी के chapter हम सबसे ज़ादा priority पर रखेंगे और finally हमारी di जो हमारी 10 से 15 marks की section को cover करते हैं देखे 35 marks की maths है 10 marks की अगर di आईगी तो 10 marks की simplification आजाएगी 15 marks की अगर di आईगी तो 5 marks की simplification आईगी उसके अलावा 10 marks की di आईगी 5 marks की simplification आगी 5 marks की quadratic आगी quadratic तो आती आती है बड़े rare chances होते हैं की quadratic ना आए तो यानि आप लगा लीजिए की quadratic simplification और data interpretation ये तीनों section मिलके 20 से 25 marks की maths को cover करती हैं तो हम इन 3 chapters पर खास ध्यान देंगे ठीक है अब बात करते हैं की मैंने आपको वीडियो के starting में बता दिया हमारा एक facebook group एक instagram group उसके अलावा हमारा एक telegram group भी है और हर वीडियो के description में उस telegram group की जो direct link है वो हर वीडियो के description में available होगा next is math पात शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ जब भी मैं आपके सामने कोशन रखूंगा screen पर जो मर्जी वो chapter हो पहले आपने कोशिश करनी है कि उसे खुद solve करो अगर आप trick apply करके कर सकते हो well and good अगर आप नहीं कर सकते हो तो basic जो आपका traditional method है आप जो x लेके करते हो उससे भी आप solve करने की कोशिश करोगे ऐसा आप क्यों करोगे क्योंकि ये चीज़ करने से आपका अगर answer आ जाता है तो इसका मतलब आपका basic concept clear है अब आपको शरफ trick पे काम करना है अगर ये चीज़ करने से आपका answer नहीं आता तो कोई बात नहीं मैं पहले आपको traditional method से भी करके बताऊँगा फिर आपको trick से भी करके बताऊँगा तो इतनी टेंचन लेनी की दूरत नहीं है मैं आपको एक एक छोटी छोटी चीज भी cover करवाँगा अब जिस announcement की मैं बात कर रहा था वो जो major announcement हमारी है कि हमारा जो संकल बैच है JK Bank PO और JK Banking Associates के लिए वो शुरू हो रहा है 3rd of August से यानि कि आज से 2 दिन बाद जिसे हम 1st Monday of August भी कहते है साथ ही हमारा schedule के है कि हम हर Monday, हर Wednesday और हर Friday को 2 बजे अपनी वीडियो अपलोड किया करेंगे exactly 2 बजे ना 2 बजे से 1 मिनिट उपर ना 2 बजे से 1 मिनिट पहले exactly 2 बजे हमारी वीडियो अपलोड होगी तो क्या आप next officer बनने के लिए तयार है देखिए आपको comment section में active रहना पड़ेगा जो question आपको solve करने के लिए कहा होगा वो आप solve करेंगे और comment section में post करेंगे इसका एक फाइदा क्या होगा जो बच्चा comment section में जादा से जादा active होगा हमारा उस पे खास ध्यान रहेगा हम उस पे खास नज़र रखेंगे और हमारी एक priority set हो जाएगी कि जो भी उस बच्चे की query होगी हम उसे पहले attend करेंगे queries हम undoubtedly सबकी attend करेंगे पर जो बच्चा हमें जादा active दिखा हम उस बच्चे पर जादा focus डालेंगे कि वो बच्चा efforts मार रहा है तो हम भी efforts लगाएंगे उस बच्चे को officer बनाने में ठीक है तो मिलते हैं फिर मंडे को यानि की 3rd अगस्ट दो बचे तब तक अपने घरों पर रहिए social distancing maintain कीजिए क्योंकि करोना का बहुत बुरा वक्त चल रहा है और crowded places पर जाने से बचिए अपने आपको साफ सुतरा रखिए साफ खाना खाईए और कोशिश कीजिए जितना घर से ही बना बनाया आप खाना खा सको वो खाईए फिलाल के लिए fast food थोड़ा avoid कीजिए God bless you all मिलते हैं मंडे को Thank you so much